दोस्तों आज मैं आपको दुनिया के पाँच सबसे बड़े सांप दिखाने जा रहा हूँ जिनें देखकर साइद आप डर जाओ जो इतने विसाल थे कि किसी भी इनसान को पल भर में बड़े आराम से निकल जाए आईए जानते इनके बारे में ब्राजील में जब वरकर एक कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहे थे तो उन्हें वहां 33 फूट लंबा एक एनकोंडा मिला उन्होंने इसका एक वीडियो भी बनाया जिसे देखकर आपको एनकोंडा मुवी की याद आ जाएगी जो उस समय मर चुका था लेकिन डर की वज़े से लोगों ने उसे बड़ी बड़ी सलाकों से बांध रखा था जब लोगों ने उस वीडियो को देखा तो वो सब उस साप की मोत का कारण उन्हों वरकर्स को मानने लगे कि उन्हें किसी जानवर को नहीं मानना चाहिए था रिवर एनाकोंडा अमेरिका में जब एक मचुवारा अपनी नाव से एक नदी से ओकर गुजर रहा था तब ही अचानक उसके सामने एक विसाल एनाकोंडा आ गया जिसे उसने अपने केमरे में केट कर लिया जिसमें आप देख सकते हो कि वो साम नाव से दूर भाग रहा है और वो मचुवारा उसका पीछा कर रहा है बाद में उस वियक्ती को बिना लाइसेंस के जानवर का सिकार करने के लिए 60 डोलर का जुर्माना लगा दिया और 18 महीनों तक जेल में डाल दिया एंसेंट इसनेक प्राचीन लोगों की माने तो ये साम सोफिट लंबा हुआ करता था जो कि एक मिधिकल इसनेक है ये बात तब साबित हो गई जब ये फोटो इंटरनेट पर वाइरल हो गई जिसमें नदी में एक साम दिख रहा है जिसे कुछ टियूरिस्ट ने हेलिकॉप्टर में से नदी के उपर से जाते समय अपने केमरे में केट कर लिया था जिसके बारे में नियूस पेपर में भी खबर छपी लेकिन कुछ लोग मानते हैं कि ये फोटो शॉप का कमाल है वहीं कुछ लोग इसे सच मानते है साल 2002 में जब एक कोलंबियन स्टुडेंट कोईल खदान में काम कर रहा था तब उसने एक दिल्चस्प खोज की जो कि दुनिया का सबसे बड़ा साप टाइटेनो बोवा का कंकाल था जिसे बाद में म्यूजियम में रख दिया गया ताकि लोग उसे आकर देख सके और समझ सके कि डाइनासोर के समय का ये विसाल साप कितना बड़ा और भयानक हुआ करता था मिसूरी स्नेक साल 2011 में मिसूरी सहर में एक बड़े साप को खोजा गया जो 25 फिट लंबा था जिसके बारे में माना जाता है कि खा जाता है दोस्तों मुझे इस वीडियो के लिए आपका सिर्फ एक लाइक चाहिए जिसे देने में आपको सिर्फ एक सेकिंड लगेगा और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्लीज सब्सक्राइब करना न बूले